ओशो की दस आग्या को समझाने की कृपा करें टेन कबान्मेंट्स अब ओशो क्या है बहले इसका संदर्व जान लो तो फिर इस बात को समझने में आसानी होगी यहुदियों का जो परबात्मा है उसका दाम यहोवा है तो यहोवा ने मुशा को यात्रा के लिए दस निर्देश दिये थे कि यात्रा में जा रहे हो तो यह दस मेरी आग्या दस मेरा निर्देश याद करो जिने हम टेन कमान्मेंट्स अर्था दस आग्या के रूप में जानते हैं तो यह जो दस कमान्मेंट है दस आग्या है ये परमेश्वर ने परमात्मा ने जो पेगंबर मुसा थे उनको दिया गया था तो इसी संदर्व में पटना विश्व विद्याले के एक प्रोफेसर थे डॉक्टर राम चंद्र उन्होंने ओशो से अपनी आध्यात्मिक यात्रा के लिए दस आग्या पूछा था उनसे कहा था कि ओशो हमारी आध्यात्मिक यात्रा के लिए आप दस आग्या बताएं टेन कमान्मेंट्स बताएं कि हमें क्या करना चाहिए ओशो ने उनके प्रश्टिक उत्तर में आठ चार उननीसो सतर आठ अप्रिल उननीसो सतर को पत्र लिखा कि मेरी दस आग्याएं पूछी हैं बड़ी कठिन बात है क्योंकि मैं तो किसी भी भात की आग्याओं के विरोध में हूँ फिर भी ये खेल रहेगा इसलिए लिखता हूँ बड़े हलके फुल के अंदाज में ओशो अपनी दस आग्याओं के बारे में चर्चा कर रहे हैं ओशो की दस आग्याओं क्या है तो उनको अभ्याख्या सहीत मैं बताना चाहूँगा कि वो दस आग्याओं क्या है और उनसे ओशो का तात्पर क्या है जो पहली आग्या है वो है किसी की आग्या कभी मत मानना जब तक कि वह स्वेम की ही आग्या नव हो क्या कहना चाहते हैं ओशो कि जब कोई जब जो आग्या तुमको ठीक लगे जो एडवाइस जो राय जो मनतब तुमको ठीक लगे जो ठीक जचे तुम्हारी दृष्टी से बस उसको मानना सिर्फ इसलिए किसी बड़े ने कोई आग्या दे दी है कि तुम ऐसा करो ऐसा मत करो और चुकि किसी बड़े ने किसी बज़ुर्ग ने ये बात कह दी चाहे हो कोई भी हो तो उसको तुम आख बंद करके अंद विश्वास में उसको आप आलन करना शुरू कर देते हो नहीं प तुम को लगना चाहिए कि हाँ करके देखते हैं करके देखते हैं ये ठीक भी हो सकता है नहीं भी ठीक हो सकता है इसको करता है हाईपो थेटिकल ट्रस्ट एक होगया उसको करता है रियल ट्रस्ट तो हाईपो थेटिकल एक ट्रस्ट होना चाहिए कि देखने में ठीक लगता यह सला मानने लाइक है तो हम मान करके देखते हैं इस रास्ते पर चल करके देखते हैं जैसे तुम आए और पूचते हो कि क्या हमें ओशोधारा का कोई कारेकरम करना चाहिए हम कहते हैं कि ऐसा करो ध्यान itelगो कर लो अगर बात जचेगी तो तुम आगे कारे करम करना नहीं जचेगी तो छोड़ देना तुम कहते हो अच्छा हम करके देख लेते हैं क्योंकि अगर तुम आख बंद करके मान लेते हो बिना जाने मान लेते हो तो ये भी गलत है और अगर तुम बिना जाने बिना प्रयोक की उइनकार कर देते हो तो ये भी गलत है तुम इस बात के लिए कि वी तयार होते हो कि हम प्रयोक करके देखते हैं अगर बात जचेंगी भी हमको लगेगा तो हमारा विकास हो रहा है तो हम इसे रास्ते पर चलेंगे तो जब ओशो कहते हैं कि मानो मत जानो कि एक जगा बहुत सुन्दर बात कहते हैं कि मानो मत जानो किसी बात को मान मत लो बलकू उसको जानने की चिस्टा करो और जब तुम्हारे अनुभव में वह बात आ जाए तो निश्चित अपने जीवन में उसको अपना लो जो दूसरा कमान्मेंट या दूसरी आग्या है कि जीवन के अतरिक्त और कोई परमात्मा नहीं है ये जीवन ही है प्रभु ओशु की किताब का नामी है क्या कहना चाह रहा है हो ओशु कहते कि परमात्मा व्यक्ती नहीं समस्टी है अर्ताति ये समस्ट जो अस्तित्व है ये जो चैतन है ये जो जीवन के रूप में फैला हुआ है चारो तरफ यही परमात्मा है तो ये बात बड़ी महत्वपूर्ण है कि ये जीवित अस्तित उही परमात्मा है बैने एक जगा लिखा है कि मेरे मुर्शिद ने कहा सिधार्ट सुन आसमा खुद है खुदा हम क्या करें दिया के नीचे अंधेरा क्या करें या खुदा तु ही बता हम क्या करें तो इस तरह से ये सारा आकाश चो तुम देख रहे हो ये जड़ नहीं चेतन है और यहीं परमात्मा है परमात्मा कोई व्यक्ति नहीं है परमात्मा समस्टी है जिसके लिए हज़रत मुहम्मद साहब कहते है ला इला इल्ला नहीं है प्राणी परमात्मा से भिन अर्थाथ जीवन का ये फैलाओ देखते हो यही परमात्मा है स्वेम अश्टावकर कहते है कि सब में है एक ही आत्मा है जनक प्राणी परमात्मा से नहीं है अलग है जनक सब में एक ही परम चैतन प्रभू का विस्तार है, सब की आत्माओं में है और जो प्राणी है, जो जीव है, वो परमात्मा से अलग नहीं है बलकि समस्त जो प्राणी ऐसे ही परमात्मा के विस्तार है जैसे कि एक व्रिक्ष के कई पत्ते होते हैं ऐसे ही सारे जीव जन्तू उस परमात्मा रुपी वरिक्ष के ही विस्तार हैं तो ये दूसरा कमान्मेंट है कि जीवन के अतरिकता और कोई परमात्मा नहीं जो ओशो की तीसरी आग्या है, वो है सत्य स्वैम में है इसलिए उसे कहीं और मत खोजना क्योंकि सत्य क्या है ये हम अपने जीवन सत्य हमारे भीतर है लोग क्या सोचते हैं कि सत्य कहीं बाहर है परमात्मा केवल बाहर है और केवल उसको खोजने कहां जाते हैं तीर्थों में जाते हैं गुफाओं में जाते हैं हिमाले में जाते हैं तो सत्य को खोजना हो, तो अपने में लोटना पड़ेगा, सत्य को खोजना है, तो भीतर ही उसको खोज सकते हो, भीतर ही उसको पा सकते हो, सत्य कहीं बाहर नहीं है, और बाहर जो भी खोजते हैं, वे ऐसे ही निरर्थक प्रयास कर रहे हैं, जिसके लिए इकबाल साब कहते है ढूरता फिरता हूँ मैं इकबाल अपने आपको आप ही गोया मुसाफिर आप ही मनजिल हूँ मैं कहते हैं कि मैं एक यात्री हूँ मैं एक मुसाफिर हूँ ढूरता फिरता हूँ मैं इकबाल हूँ लेकि क्या ढूर रहा हूँ कहां ढूर रहा हूँ कि अपने में भीतर ढूड़ रहा हूँ, आप ही गोया मुसाफिर, मैं ही खोजने वाला भी हूँ, और आप ही मंजिल हूँ, मैं मंजिल भी मही हूँ क्योंकि मैं जानता हूँ, कि जो मुकाम है, असली मुकाम है, भीतर ही पाया जा सकता है. जो चोथी आग्या है, प्रेम प्रार्थना है, क्या कह रहे हैं ओशो, कि ये मानिता प्रार्थना नहीं है, ये याचना प्रार्थना नहीं है, बलकि ये जो प्रेम है, ये जो अहो भाव है, ये असली प्रार्थना है, इसलिए अहो भाव से सहो का निवेदन प्रार्थना है, याचना प्रार्थना नहीं, सामानिता लोग प्रार्थना के नाम पर याचना करते हैं, एक कभी कहता है, संवेद ना हिर्दय में न होती, तो हिर्दय पाशान हो गया होता, मधुरिमा कंठ में न होती, तो शब्द विश्पान हो गया होता, वासना प्रेम में न होती, तो प् ळीर भक्ति परम्सत्य की ओर परमात्मा की ओर ले जाती है. जो पाँचवा कमार्णमेंट या पाँचविया गया है शुन्य होना सत्य का द्वार है। अर्था सुन्यता ही साद्ध है और सुन्यता ही सिद्धी है। इसलिए कि कह रहे हैं कि शुन्य होना सत्य का द्वार है, अर्था कि शुन्य कब होते हो, ध्यान में होते हो, तो ध्यान ही सत्य का द्वार है, ऐसा ओशो समझाते हैं, जो छठी आग्या है उनकी, जीवन है अभी और यही, कि जीवन कहीं भविश्य में नहीं है, जीवन कहीं अतीत में नहीं है, सामानता मतीत के बारे में सोचते हैं, या भविश्य के बारे में सोचते हैं, लेकिन जीवन अभी बहता चला जा रहा है, बहती नदी की तरह, तो जीवन अभी और यहीं है, आनंद गीता में हमने लिखा है, जीने को हर दम मिला एक छण है, अगर तुम सु ये जो जीवन है इसको अभी और यहीं खोजो यहीं और यहीं इसके प्रतीच जागो साथ भी आ गया है कि जीओ और जागे हुए जीओ सामानता लोग जीते जागे हुए नहीं जीते हुए सोते हुए जीते है संत कहते हैं जग जग करते जग गया जगा नहीं को बार सारे संत हमें जगाने के लिए आते हैं लेकिन हम जागने को तयार नहीं है दरिया साथ कहते हैं कि दरिया सोया सकल जग जागत नहीं कोई जागे में फिर जागना जागत कहिए सोय तो चियो और जागे हुए, आठवी आगया है, तैरो मत बहो अर्थात, जो हुकम के इनसार चल रहा है, उसका स्वीकार करो, जिसको तताता कहते हैं कि जो हुकम है, जो रित है, जो धम है, जो परम दियम है, जो भी घटित हो रहा है, उसको प्रतिस्वीकार भाव में जियो, तो ये बड़ा महत्वपूर्ण है, इसलिए दानक दिवकते हुकमी हुकम चलाए राह, नानक भिग से बेपरवा, जो हुकमी का हुकम इस स्रिष्ट को चला रहा है, नानक उसको स्विकार करके जीवन बे आगे बढ़ा जा रहा है, उसको नौही आ गया है कि मरो प्रतिपल, ताकि प्रतिपल नए हो सको, सभी संद कहते हैं कि जाक करके जीवन जीओ, जिसके लिए गोरा कहते हैं, मरो है जोगी मरो, मरन बरो है मीठा, अस मरनी मरो जस मरनी गोरख मर डीठा, जीवित मरिये, भौजल तरिये, और जीते जी कैसे मर सकते हैं, ध्यान में मर सकते हैं, समा दस्वी आग्या है, खोजो मत, जो है है, रुको और देखो, अर्थात ये भाग दौर मत करो, भाग दौर की जिंदगी मत जिओ, रुको तो मंजले ही मंजले हैं, चलो तो रास्ता कोई नहीं है, तो इसलिए ठार जाओ, एक परम ठाराओ, एक परम विश्राम घटित हो जाए तो ओशो ने अपनी दस आग्याओं के मादम से सत्य को उजागर किया है, तो सत्संग को यहीं विराम देते हैं,